चतुर विरिशती, मुर्ती स्त्रोत एवं द्वादसाक्षर स्रोत मैं उनको नमस्कार करता हूँ गोविंद अपने हाथों में क्रमशह, चक्र, गदा, पद्म और शंक धारन करने वाले तथा बलशाली है स्री विश्नुंग, गदा, पद्म, शंक एवं चक्र धारन करते हैं वे मोक्ष देने वाले हैं मधुसूदन, शंक, चक्र, पद्म और गदा धारन करते हैं मैं उनके सामने भक्ती भाव से नत्मस्तक होता हूँ त्रिविक्रम, क्रमशह, पद्म, गदा, चक्र एवं शंक धारन करते हैं भगवान वामन के हाथों में शंक, चक्र, गदा एवं पद्म शोभा पाते हैं। वे सदा मेरी रक्षा करें। शिरिधर, कमल, चक्र, श्रांग, धनुष और शंक धारन करते हैं। वे सबको सद्गती प्रदान करने वाले हैं। इशिकेस, गदा, चक्र, पद्म एवं शंक धारन करते हैं वे हम सब की रक्षा करें pret? वरदायक भग्वान पद्वनाब शंक, पद्म चक्र और गदा धारन करते हैं दामोदर के हाथों में पद्म शंक गदा और चक्र शोभा पाते हैं मैं उन्हें प्रणाम करता हूँ, गदा, चक्र और पद्म धारन करने वाले वासुदेओं ने ही संपूर्ण जगत का विस्तार किया है, गदा, शंक, पद्म और चक्र धारन करने वाले संकर्शन आप लोगों की रक्षा करें, वाद, युद्ध कुशल भगवान प्रदुम्न चक्र, शंक, गदा और पद्म धारन करते हैं, अनिरुद्ध चक्र, गदा, शंक और पद्म धारन करने वाले हैं, वे हम लोगों की रक्षा करें, सुरेश्वर पूर्शोत्तम, चक्र, कमल, शंक और गदा धारन करते हैं, भगवान अक्सोधक्ष, भगवान अधोक्षज, पद्म, गदा, शंक और चक्रधारण करने वाले हैं, वे आप लोगों की रक्षा करें। करने वाले जनार्दर शंक पद्म चक्र और गदाधारी यग्य सो रूप श्रीहरी तथा शंक गदा पद्म एवं चक्र धारण करने वाले श्रीक्रिष्ण मुझे भोग और मोक्ष देने वाले हूं आदी मूर्ति भगवान वासुदेओं हैं उनके संकर्शन प्रकट हुए सं कुल मिलाकर बारह स्वरूप हुए 24 मुर्तियों के इस्तुति से युक्त इस द्वादसाक्षर स्रोत का जो पाठ अतवा प्रणाव करता है वो निर्मल होकर संपूर्ण मनोरतों को प्राप्त कर लेता है मत्स्यादी दशावतारों की प्रतिमाओं के लक्षन का वर्णन कुर्म कच्छप के आकार की होनी चाहिए मत्स भगवान की आकरिती मत्स के समान और कुर्म भगवान की प्रतिमा कुर्म कच्छप के आकार की होनी चाहिए पृत्वी के उध्धारक भगवान वराह को मनुश्याकार बनाना चाहिए वेदाही ने हाथ में गदा और चक्रधा प्रुत्वी तथा अनंत चर्णों के अनुगत होते हैं भगवान वरा के स्थापना से राज्य की प्राप्ति होती है और मनुष्य भवसागर से पार हो जाता है नरसिंग का मुह खुला हुआ है उन्होंने अपनी बाई यांग पर दानों हरंड कशपु को दवा रखा है और स्थैत्य के वक्ष को विदेर्ण करते दिखाई देते हैं उनके गले में माला है और हात में चक्र एवं गदा प्रकाशित हो रहे हैं वामन का विग्रह शत्र एवं दंड से सशोबित होता है अत्वा उनका विग्रह चत्रभुज बनाय जाए पर शुराम के हाथों में होना चाहिए वे खडग और फरसे से भी शोबित होते हैं श्री राम चंद्र जी के श्री विग्रह को धनुष बान खडग और शंक से शुशोबित करना चाहिए अत्वा वे द्विभुज माने गए हैं बल राम जी गदा एवं हल धारन करने वाले हैं अत्वा उन्हें भी चत्रभुज बनाना चाहिए उनके बाएं भाग के उपर वाले हाथ में हल धारन करावें और नीचे वाले में सुन्दर शोभा वाला संक और नीचे वाले में सुन्दर शोभा वाली शंक दाएं भाग के उपर वाले हाथ में मूसल धारन करावें और नीचे वाले हाथ में शोभाय मान सुदर्शन चक्र बुद्ध देव की प्रतीमा का लक्षण यूँ हैं बुद्ध उचे पद्ममय आसन पर बैठे हैं उनके एक हाथ में वरद और दूसरे में अभय की मुद्रा है वे शांत स्वरूप हैं उनके शरीर का रंग गोरा और कान लंबे हैं वे सुन्द कर पीतवस्त्र से आवरत हैं कल की भगवान धनुष और तूनीर से शुषोफित हैं मलेच्छों के सनहार में लगे हैं वे ब्राम्मन हैं अत्वां उनकी आकरिती इस प्रकार बनावें वे घोड़े की पीठ पर बैठे हैं और अपने चार हाथों में खडग शंक चक्र एव वासुदेव की मुक्य पहचान हैं उनके एक पार्शों में ब्रह्मा और दूसरे भाग में महादेव जी सदाविराज मान रहते हैं वासुदेव की शेज बातें पुर्ववत हैं वे शंक अत्वा वरद की मुद्राधारन करते हैं अत्वा सोरुप द्विभुज अत्वा पुर्वक इन अस्त्रों को धार्ण करते हैं या उनके एक हाथ में धनुष दूसरे में बाण हैं पुरुज और भगवान नारायन का विग्रह चत्रभुज होता है ब्रह्मा जी हंस पर आरूड होते हैं उनके चार मुख और चार भुजाएं हैं उदर मंडल विशाल हैं लंबी दाधी और सीर पर जटा यही उनकी प्रतीमा का लक्षन हैं वे दाहिने हाथों में अक्षसूत्र और सुर्वा एवं बाएं हाथों में कुन्निका और विश्णों के आठ भुजाएं हैं वे गरूर पर आरूड हैं उनके दाहिने हाथों में खडग, गदा, बान और वरद की मुद्रा हैं बाएं हाथों में धनुष, खेट, चक्र और शंक हैं अत्वा उनका विग्रह चतुर्भुज भी है नर्सिंग के चार भुजाएं हैं उनकी दो भुजाओं में शंक और चक्र है तथा दो भुजाओं से वे महान असुर हिरण का शपू का वक्ष विदिर्ण कर रहे हैं वराह के चार भुजाएं हैं उन्होंने शेस नाग को अपने करतल में धारण कर रखा है वे बाएं हाथ से पृत्वी को और वाम भाग में लक्षमी को धारण करते हैं जब लक्षमी उनके साथ हो तब प्रत्वी को उनके चर्णों में सनलगन बनाना चाहिए त्रेलोक के मोहन मुर्ती श्रीहरी गरूण पर आरूड है उनके आठ भुजाएं वे दाहिने हाथों में चक्र, शंक, मुसल और अंकुष धारण करते है उनके बाये हाथों में शंक, शांग्र धनुष, गदा और पाश शोभा पाते हैं वाम भाग में कमल धारिनी कमला और दक्षिन भाग में विना धारिनी सरस्वती की प्रतिमाएं बनानी चाहिए भगवान विश्वरूप का विग्रह बीस भुजाओं से सुषोभित है वे हाथों में शंक, श्रांगधनुष, गदा, पाश, तोमर, हल, फरसा, दंड, छुडी और उत्तम धाली रहते हैं उनके दाहिने भाग में चत्रवुज, ब्रह्मा तथा बाये भाग में त्रिनेत्रधारी महादेव विराजमान हैं जल शाई जल में शयन करते हैं इनके मूर् भादी शक्तियां उनके स्तुति करती हैं उन श्रीहरी के नाभी कमल पर चतुर्भुज ब्रह्मा रहे हैं, Qurin हर मूर्तेस बनानी चाहिए, वो दाहिने हाथ में शूल तथा श्रिष्ठिधारण करती हैं और बाय हाथ में गदा इवं चक्र, शरीर के दाहिने भाग में, र चार हाथों में क्रमशह, शंक, चक्र, गदा और वेद शोभा पाते हैं। उन्होंने अपना बाया पैर, शेस नागपर और दाहिना पैर कच्छप की पीठ पर रख छोड़ा है। दत्तात्रे के दो बाये हैं। उनके वामांग में लक्षमी शोभा पाती हैं। भगमान के पारशत विकवक्षेन अपने चार हाथों में क्रमशह, चक्र, गदा, हल और शंक धारन करते हैं।